नमस्कार दोस्तों, मैं हूं क्षितिजा देशमुख। आज हम आए हैं रोसेटा एलाइट क्लब में और जानेंगे कि रोसेटा एलाइट क्लब में क्या ऐसी खूबियां है, क्या क्या यहाँ इक्विपमेंट है, कौन सी कौन सी यहाँ पर सुविधाएं दी जाती है। तो आज हम जानते हैं रोसेटा एलाइट क्लब में जाकर उन्हीं से। चलिए। रोसेटा क्लब में जो है जिम की जो सुविधा दी जाती है, तो हम यहाँ आए हैं। आप देख पा रहे हो कि यहाँ जो है जिम जो है चल रही है। लोग जो है अपनी जो एक्सरसाइज करते हमें देख रहे हैं। corona के बाद बहुत दिन तक जिम बंद थे, लेकिन अब corona के बाद गवर्नमेंट की गाइडलाइंस पर जो है जिम भी खुल गए हैं। तो हमारे साथ वर्षा जी है, उनसे हम जानते हैं कि किस तरह का रिस्पांस जो है फिर से आपको मिलने लगा है। क्या बताओ?
जी नमस्ते, मेरा नाम वर्षा है। I am a sales manager over here Rosetta में। एक्चुअली आफ्टर लॉकडाउन के बाद में हमने जब रीस्टार्ट किया, काफ़ी हमारे जो एग्जिस्टिंग मेंबर्स थे उनकी डिमांड थी कि आपका जिम कब स्टार्ट हो रहा है, बट जीआर के बाद में हमने फिर से रीस्टार्ट किया हुआ है एंड काफ़ी अच्छी तरीके से हमने सबसे पहले तो इसको सैनिटाइज़ किया हुआ है। Then आप यहाँ पे हमारे ट्रेनर्स भी देखेंगे, हमारे पास में ट्रेनर्स अवेलेबल है एंड हमारा मॉर्निंग 6 बजे से लेके इवनिंग 10 बजे तक हम लोग शुरू रखते हैं जिम, जिसमें हमारे एग्जिस्टिंग मेंबर्स वगैरह सारे लोग वर्कआउट करते हैं। एंड आप देख रहे हैं जहाँ पे काफ़ी अच्छे हमारे पास इक्विपमेंट्स है, वेल इक्विपमेंट्स है, जैसे ट्रेडमिल है, इलेप्टिकल्स है, then dual motion control section है, हमारे पास वेट सेक्शन अलग से है। तो ये सारी चीज़ें होती है रेगुलर बेसिस पे।
जो पहले मतलब corona से पहले के जो दिन थे उस समय जिम का मतलब कैसा एटमॉस्फेयर था और अब corona के बाद क्या क्या फैसिलिटी जो आप आपके मतलब जो जिम के लिए आते हैं उनके लिए लेकर आए हो, मतलब क्या चेंजेस हुए corona के बाद?
एग्जैक्टली, जो रेगुलर हमारे मेंबर्स थे, कैसा है, काफ़ी सारे लोग अभी हेल्थ कॉन्शियस हो गए हैं। तो corona में जैसे काफ़ी लोग ऑलमोस्ट 6-7 महीने हमारे बीत गए हैं, तो हम लोग कैसा है कि काफ़ी लोग घर पे थे, तो किसी का मतलब ऐसा था नहीं, कोई वर्कआउट का सोल्यूशन था नहीं, तो वही क्वेरीज आती थी कि कब स्टार्ट हो रहा है, कब स्टार्ट हो रहा है। तो लॉकडाउन के पहले भी हमारे जो रेगुलर कस्टमर्स थे वो अभी आ रहे हैं, मेंबर्स आ रहे हैं अभी।
एंड अभी काफ़ी अच्छे तरीके से वर्कआउट कर रहे हैं, तो they are feeling very good कि चलो हमारा जो बैकलॉग था वो हम लोग अभी उसको फिर से, मतलब उनका जो भी ये था, क्या बोलेंगे उसको कि जो पहले उनका फिटनेस वगैरह था उसके ऊपर फिर से वो लोग बैक फिर से आ रहे हैं। यस।
तो जैसे कि हमने अभी जिम के बारे में जाना, जैसे हमें पता है कि रोसेटा क्लब जो है एक ही छत के नीचे अलग अलग सुविधाएं दे रहा है, जैसे जिम हो, सैलून हो। हमने जिम के बारे में तो जान लिया, आप सैलून का जो है सैलून देखते हैं, सैलून में किस तरह की सुविधाएं दी जा रही है। corona होने के बाद जिस तरह से अनलॉक हुआ है और अनलॉक में जिस तरह की गाइडलाइंस दी गई है, उसके बाद क्या बदलाव जो है यहाँ के सैलून में देखे गए हैं वो हम जानते हैं। चलिए गए रोसेटा एलाइट क्लब के स्विमिंग पूल के सेक्शन में, जो कि इंडोर स्विमिंग पूल है। तो जानते हैं स्विमिंग पूल की मतलब इस बारे में कि जो स्विमिंग पूल है इंडोर है, क्या बताना चाहोगे? ये जो nagpur में स्विमिंग पूल जो है पहली बार इंडोर स्विमिंग पूल देखा जा रहा है, तो क्या बताओगे इसके बारे में?
Good evening, I am Pankaj Sharma, I am a sales manager over here. After Covid के पहले जो हमारा पूल में जो टेम्परेचर कंट्रोलर था वो इंस्टॉल नहीं हुआ था, बट अभी कोविड के बाद हम लोगों ने पानी का हमारे पीएच लेवल हम लोग ने टेस्ट करा। क्लोरीन हमारे पानी में खाली 0.5% है, जो कि स्किन टैनिंग वगैरह से आपको बचाता है। बाकी जो इंडोर पूल्स और आउटडोर पूल्स होते हैं nagpur में, उसमें कैसा सन रेज के कारण आपके स्किन टैनिंग वगैरह में बहुत प्रॉब्लम होती है और आपको अलग अलग डिजीज से सफ़र करना पड़ता है। तो हमारे यहाँ पे कैसा इंडोर होने के कारण इसको आप 12 मंथ्स इसको मतलब यूज़ कर सकते हैं। सारे मेंबर्स आते हैं, सर्विसेज हमारी अच्छे से लेते हैं। अभी हमारे पूल में टेम्परेचर कंट्रोलर भी हम लोग ने इंस्टॉल कर दिया है। और इसके अलावा हमारे पास स्टीम रूम है, लॉकर्स है, चेंजिंग रूम है, बच्चों का पूल है। हमारे पास कैसा सेपरेशन है पूल के मैम, इसमें फीमेल्स के लिए अलग है, मेल्स के लिए अलग है और बच्चों के लिए अलग है।
corona के बाद स्विमिंग के लिए जो है आ रहे बच्चे हैं या फीमेल्स है मेल्स है, स्विमिंग का जो क्रेज़ है वो कम नहीं है। लेकिन corona के चलते क्या हुआ था कि लोग घरों में थे। अब जैसे जैसे अनलॉक हुआ है तो आपने भी बहुत सारे प्रिकॉशंस लेकर जो है फिर से सब शुरू किया है, तो क्या बताना चाहोगे किस तरह का रिस्पांस मिल रहा है आपको?
जैसा वर्षा मैम ने बताया था कि आफ्टर कोविड हम लोग ने पूरा बिल्डिंग हमारा वेल सैनिटाइज करा है, सारे प्रिकॉशंस हम लोग यूज़ करते हैं। बट अभी कैसा स्विमिंग का हमको परमिशन नहीं मिला है गवर्नमेंट की तरफ से, but as soon as possible हम लोग चाहते हैं कि गवर्नमेंट से हम लोग को परमिशन मिले ताकि हम लोग ये सर्विसेज रिज्यूम कर सके मेंबर्स के लिए।
जैसे परमिशन मिलने की है, लेकिन जो भी पहले से स्विमिंग सीखने आते होंगे या जो आपके क्लब के मेंबर है वो स्विमिंग के लिए आते होंगे, क्या उनकी तरफ से आपको मतलब रिस्पांस आ रहा है, क्या उनसे आपको मैसेजेस आ रहे हैं, क्या बताओ?
अभी कैसा डेली बेसिस में सब लोग के मैसेजेस आते हैं, कॉल्स आते हैं कि सर हमारा स्विमिंग कब से चालू होगा, कब से चालू। बट हम लोग उनको यही बोलते हैं करके कि मैम हम लोग भी चाहते हैं कि आप हमारे क्लब में आकर स्विम करें, बट कैसा है कि जब तक परमिशन नहीं मिलेगा हम ये चीज़ हम रिज्यूम नहीं कर सकते।
Thank you.
या welcome.
तो स्विमिंग सेक्शन में हमने देखा कि किस तरह से इंडोर स्विमिंग है, सबके सेक्शन जो है अलग अलग है, बच्चों के लिए अलग से स्विमिंग पूल बनाया गया है। इंडोर होने की वजह से जो है यहाँ पर अलग ही ऐसा माहौल भी है। तो अब चलते हैं रोसेटा एलाइट क्लब के दूसरे सेक्शन में और जानते हैं कि वहाँ की खासियत क्या है। हम आ गए रोसेटा एलाइट क्लब के बैंक्वेट हॉल सेक्शन में और जानते हैं पंकज जी से कि क्या बताओगे कि जैसे corona का काल बीत चुका है, फिर से सब जो है शुरू हो चुका है, लॉकडाउन के बाद अनलॉक हुआ है, तो बैंक्वेट हॉल है, ऑब्वियसली पार्टीज़ ये तो चलती रहती है, तो किस तरह से अभी कस्टमर्स या जो पार्टी करने लोग आ रहे हैं, क्या किस तरह से रिस्पांस मिल रहा है corona के बाद?
हेलो, रेस्पॉन्स तो काफ़ी अच्छा हम लोग को मिल रहा है कोविड के बाद, क्योंकि कोविड सेक्शन को जो 3-4 महीने गए हमारे nagpur शहर में, वो सारे लोग घर में बैठ के बस अच्छा खाना खाने की कोशिश करते थे। बट कोविड के बाद हमको रेस्पॉन्स काफ़ी अच्छा मिल रहा है और हम लोग सारे टर्म्स एंड कंडीशन जो कोविड के होते हैं हम सारा फॉलो कर रहे हैं। यानी कि मेन बात जो है कोविड की, जो सोशल डिस्टेंसिंग होता है, वो मेन हम लोग पर्पस फॉलो कर रहे हैं। इसके अलावा जो हमारे मेंबर्स आते हैं, हम लोग बहुत कम से कम क्वांटिटी में हम लोग मेंबर्स को यहाँ पे एंटरटेन करते हैं ताकि यहाँ पे भीड़ नहीं होना चाहिए।
बिल्कुल। क्या डिमांड है आपकी जो मतलब आ रहे कस्टमर्स आ रहे हैं या जो आपके यहाँ पे जो कैंडिडेट है वो क्या डिमांड करते हैं कि अब corona हो चुका है, इतने दिन बीत चुके हैं, घर में बैठे थे, किस तरह का उनका रिस्पांस है, क्या उनकी डिमांड है?
डिमांड तो ऐसा कुछ ऐसा मेन पर्पस नहीं है उनका, बस उनको यही होना कि जो सारे टर्म्स एंड कंडीशन होते हैं कोविड-19 के वो सारे फॉलो होने चाहिए और सारे जो हमारे शेफ़ है वो वेल ग्रूम्ड होके खाना बनाना चाहिए बस।
अभी आने वाले दिनों में जो है क्रिसमस है, 31st है, तो उस हिसाब से किस तरह की अरेंजमेंट जो है रोसेटा द्वारा की गई है?
हम लोग ने अरेंजमेंट इस तरीके कर रखा है कि हमारा यहाँ पे लाउड म्यूज़िक हम लोग को गवर्नमेंट ने मना करा है। जो भी रहेगा 50 to 60 guest को लेके हम लोग यहाँ पे पार्टी करेंगे। उसमें भी हम लोग लाउड म्यूज़िक वगैरह कुछ नहीं करेंगे, साइलेंट म्यूज़िक चलेगा। लोग आएंगे, डाइनिंग करेंगे और फिर सारे उसमें फॉलो करेंगे हम लोग ऐसा चीज़।
तो बैंक्वेट हॉल के बारे में हमने जाना है किस तरह से corona के बाद यहाँ की सर्विस जो है दी जा रही है। अब जानते हैं दूसरे सेक्शन के बारे में, तो चलिए। तो रोसेटा एलाइट क्लब के रेस्टोरेंट एरिया में हम आए हैं, तो विवेक जी से जानते हैं कि corona के बाद किस तरह की कस्टमर को सुविधा दी जा रही है, क्या बताओगे?
मैम एक्चुअली अभी तो बहुत अच्छे क्राउड बढ़ रहा है हमारे यहाँ, सिटिंग्स भी बढ़ रहे हैं, वॉकिंग ज़्यादा है अभी पहले से। आफ्टर ऑल हम फूड क्वालिटी एंड टेस्ट में बहुत ज़्यादा ध्यान दे रहे हैं। एंड कोविड के बाद ऐसा है कि बिना किसी के सैनिटाइज के हम कोई भी चीज़ यूज़ नहीं कर रहे। आफ्टर इवन कोई भी पार्टीज हो रही है तो उसमें स्पेशल ध्यान दे रहे हैं।
क्या बताओगे, अभी आने वाले दिनों में जो है क्रिसमस है, 31st है, तो इस तरह के इवेंट के लिए कुछ स्पेशल आप आपके
मैम अभी तक मीन्स गवर्नमेंट से कोई जीआर नहीं आया है कि इवेंट करना है, पार्टीज एंड ऑल। अभी कैसे म्यूजिक्स भी अलाउ नहीं कर रहे हैं और सेटिंग्स का ऐसा है कि जो भी हमारी कैपेसिटी है उसमें 50% ही अलाउ कर रहे हैं।
तो उस हिसाब से ही मतलब कि जो गाइडलाइंस आई है गवर्नमेंट की तरफ से, उसमें आपने कुछ अरेंजमेंट जो है किया है अपने कस्टमर्स के लिए कि इस तरह से इस साल अपने कस्टमर्स को देना चाहिए, ऐसे कुछ इस तरह से प्लानिंग हुई है?
मैम इवेंट्स रहेंगे but it's dine in. Means last time हमारे म्यूजिक एंड ऑल था तो वो नहीं रहेगा बस अभी। बाकी अगर गवर्नमेंट गाइडलाइंस कुछ आते हैं तो डेफिनेटली कुछ ना कुछ करेंगे।
तो जिस तरह से हमने देखा कि एक ही क्लब है रोसेटा एलाइट क्लब और यहाँ पे अलग-अलग सुविधाएं जो है एक ही छत के नीचे मिल रही है। तो इस तरह से हमने जाना कि corona के बाद जो है अनलॉक के बाद, corona के चलते अनलॉक हुआ और उसके बाद जिस तरह से फिर से सब उभर आया है और जो है ग्राहक है, कस्टमर्स है, फिर से सैलून हो, जिम हो, रेस्टोरेंट हो, इसको अपनी पसंद दे रहे हैं। और हम देखें कि रोसेटा एलाइट क्लब की ओर से जो है सभी गाइडलाइंस को फॉलो कर अपनी कस्टमर को सुविधा दी जा रही है। तो अब हम आ गए सैलून सेक्शन में, तो यहाँ भी हम जानते हैं कि किस तरह के यहाँ पे बदलाव हुए हैं corona के बाद, किस तरह की सुविधाएं जो है आने वाले कस्टमरों को दी जाती है। तो जानते हैं हम यहाँ के जो वर्षा जी है उनसे ही कि सैलून का जो corona के बाद का जो रूप है या यहाँ का एटमॉस्फेयर है किस तरह का है, किस तरह से ग्राहक आते हैं, ग्राहकों की डिमांड क्या है। क्या बताओगे कि corona के बाद जो है सैलून खुल गए हैं, अब किस तरह का यहाँ का
यस, हमारा पूरी तरीके से शुरू हो गया है सैलून। आप देख रहे हैं यूनिसेक्स सैलून है हमारा, मेल फीमेल दोनों सर्टिफाइड ब्यूटिशियंस है हमारे पास में। एंड यहाँ हम लोग सिर्फ टॉप क्लास ब्रांड्स ही यूज़ करते हैं, लाइक स्किनडोर, लॉरियल, बायोटॉप्स, मैट्रिक्स, ये सारी चीज़ें। फिर से मैं बताना चाहूँगी कि जैसे लोगों का डिमांड था कि सबसे पहले तो सैलून स्टार्ट हुआ है ना आफ्टर लॉकडाउन, तो सैलून में अभी हमारे जो भी रेगुलर मेंबर्स हैं, नॉन मेंबर्स हैं, रेगुलर बेसिस पे आते हैं। अभी आप देख रहे हैं कि ट्रीटमेंट शुरू है एंड हमारे ये भी है, ब्यूटिशियंस भी हैं, तो काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स मिल रहा है।
ग्राहकों की corona के बाद की क्या डिमांड है, मतलब किस तरह की उनकी जो पहले था तो पहले नॉर्मली सब ओके था, लेकिन अब सैनिटाइजिंग है, तो सोशल डिस्टेंसिंग है, तो किस तरह से ग्राहकों की सुविधाओं का ख्याल रखा जा रहा है?
यस, सबसे पहले तो हमारा ये भी पार्ट मतलब पूरी बिल्डिंग हमारी सैनिटाइज़ हो चुकी है। यहाँ पे भी हर एक मतलब सर्विस के बाद में हम लोग पूरे इक्विपमेंट सैनिटाइज़ करते हैं। Then आप अभी देख रहे हैं जैसे प्रॉपर प्रिकॉशंस लिए जाते हैं एंड सर्विसेज अभी काफ़ी बढ़ गई है। जैसे हाई सर्विसेज में जैसे केराटिन हो गया, स्मूथनिंग हो गया, ये रेगुलर बेसिस पे हमारा शुरू रहता है यहाँ पे।
तो रोसेटा एलाइट क्लब के बारे में हमने जाना है, एक ही छत के नीचे इतनी सारी सुविधाएं हमें दी जा रही है। तो हम डायरेक्टर जो है मनीष लांजेवार जी, उनसे बात करेंगे कि corona के बाद किस तरह से ये सब मतलब 3 महीनों का जो पीरियड था उसके बाद अब ये सब स्थिति आई है, क्या बताओगे कैसे रहा? मतलब
corona टाइम में तो जैसे आपको पता ही है कि सिचुएशन क्या थी, सब कुछ बंद था। बट आफ्टर corona जैसे मार्केट ओपन हो रहा है, अभी लोगों का रिस्पांस बढ़ रहा है। और जैसे कि आप देख सकते हैं कि हमने सेंट्रल प्लेस है ये nagpur की, और ये सेंट्रल प्लेस होने के कारण हमको काफ़ी एडवांटेज मिला है। ये सेंट्रल प्लेस पे हमने सारी एमिनिटीज़ अंडर वन रूफ, आपने जैसे जिम देखा, स्विमिंग पूल है, separate swimming pool for male, female and kids, banquet hall, restaurant, kitty lounge, home theatre, ये सारी एमिनिटीज़ एक ही जगह पे लाना ये हमारे लिए काफ़ी बड़ा चैलेंज था और हमने इसको पूरा कंप्लीट किया। और अभी काफ़ी मतलब वीआईपी क्लाइंट्स आप बोल सकते हैं nagpur के काफ़ी अच्छे क्लाइंट्स, काफ़ी अच्छा क्लाइंट बेस हमें आज वो मेंबर के रूप में प्राप्त हुए हैं और रिस्पांस हमको अच्छा मिल रहा है क्योंकि हमने सारी एमिनिटीज़ बना ली है, तो हमको कोई भी चीज़ बोलने की ज़रूरत नहीं है, लोग खुद देखते हैं और क्लब के मेंबर बनते हैं।
क्लब के मेंबरों की तरफ से क्या डिमांड आपको आ रही है? अभी corona हो चुका है, 3 महीने लोग घर में बैठकर बोर हुए थे, तो कुछ उनके लिए अलग से आपने कुछ ऑफर्स लाए हैं या कुछ और अलग कुछ कर रहे हो?
ड्यूरिंग corona आपने देखा ही कि लोग इकोनॉमिकली थोड़ा डाउन हुए, लोगों के पास बिजनेस थोड़े डाउन हुए, जॉब में भी उनको परेशानी हुई। तो हमने सोचा कि थोड़ा जो मेंबरशिप प्राइस है उसमें डिस्काउंट दिया जाए, तो काफ़ी अच्छा हमने डिस्काउंट ऑफ़र, जिससे middle class, upper middle class हर कोई मतलब अफोर्ड कर पाए, तो ऐसा हमने मेंबरशिप प्राइस रखा हुआ है। और पेमेंट कंडीशन भी फ्लेक्सिबल रखी हुई है, तो जिसके कारण अभी लोग रिस्पांस दे रहे हैं हमको। और कुछ हमने ऑफर्स भी रखी है, तो जब विज़िट करेंगे मेंबर्स तब हम वो ऑफर्स भी उनको देंगे।
श्योर। क्या बताना चाहोगे, 31st आ रहा है, क्रिसमस आ रहा है, हर साल तो अलग तरीके से पार्टीज़ होती थी, इस साल कुछ गाइडलाइंस आई है, कुछ लिमिटेशंस आए, तो उस हिसाब से किस तरह से पार्टीज़ या अरेंजमेंट की गई है?
जैसे कि corona टाइम चल रहा है तो उस वजह से हमने ऐसा कोई बड़ा इवेंट करने का नहीं सोचा है, बट यहाँ पे कुछ लोगों को अच्छा हम स्पेशल कुछ खाना खिला पाए, ऐसा कुछ अरेंजमेंट कर पाए जिससे उनका 31st special हो जाए। बस as per guidelines given by government हम वो कन्वीनियंटली करेंगे।
Thank you.
Thank you.
तो हमने जाना डायरेक्टर मनीष लांजेवार जी से कि किस तरह से corona के बाद जो है गाइडलाइंस को फॉलो करते हुए अपने कस्टमर्स को, अपने मेंबर्स को वो जो है सुविधा दे रहे हैं और आने वाले दिनों में भी महाराष्ट्र गवर्नमेंट्स की जो गाइडलाइंस आएंगी उसी हिसाब से जो है ये सुविधाएं जो है, सर्विसेज है अपने मेंबर्स और क्लाइंट को दी जाएगी। कैमरा पर्सन मोनू खान के साथ मैं क्षितिजा देशमुख, INBCN news, Nagpur.